नमस्कार दर्शक्रिंद नविन क्रिशी प्रविदी कारेक्रम को आजको श्रिंखला मा स्वागत छो मस्री जना पोडेल एस कारेक्रम्मा हामी कृषी तथा पसुपन छेथ्रमा प्रयोगमा आई रहेका रहणसंदान को क्रम्मा रहेका नविनतम प्रविदी अरुप प्रस्तुत गरने गरदा छाँ आजको कारेक्रम दुई चरण को उने छ millet पईलो चरण मां आमी उन्नात प्यास खेदी प्रविदी सम्बंदी जानकारी दिने छाँ वने, दोस्रो चरण मां मुलाको बियु उत्पादन सम्बंदी प्रविदी रहने छा। आउनो होस आज़को कारेक्रम सुरू गरों, प्याज को उन्नात खेती प्रविदी बाटा, बाउगोलीक छेत्र अनुसार प्याज को जातिय चनोड कसरी गरने, मलखात ब्योस्ता पन कसरी गरने, रप्याज खेती गर्दा केकस्ता कुरामा ध्यान पुराउनो पर्दा छता, पन्ने बिविन्ना विशाय मा जानकारी रिनको लागी, आजा हमें आई पुगेका छाउं, तरकारी बाली विकास केंद्रा खुमल्टार, आउनो होस बिग्ये संग कुरा गरों? प्याज मा एलाइल प्रपाइल डाइसर्फाइड वनने, एवडा एलकोलाइड पाइण चले गर्दा करें प्याज पीर होने गर्दा वराइटी मा चैनि नेपाल मा प्रचली बनेको रेड क्रियोल और नासिक 53, एग्रिफोन डार्करेट, इनी चैनि मेजर वराइटी रुण, आमिले चैनि आम्रगोड चैनि श्रोद बिउव बनेको, तरकारी बिउव उतपादन केंदर, रुखुम बाटा चैनि आमिले श्र प्याज को विवुँ चाहिं 2-3 degree centigrade मा उम्रण थाल चाहिं राम्रो ब्रिद्र विकास को लागी चाहिं 10-18 degree temperature मा राम्रो ब्रिद्र विकास हुँँचा विवुँ रूपने संदर्व मा चाहिं 10 cm को दूरी मा आमेले चाहिं लाइन को रशाँ लगातार रूप मा विवुँचा रशाँ रो ये डेफ्थ को इसाब मा चाहिं धेरे गईराई भीनी गर नाहों देना रो धेरे सर्फेस मा पने रोपना उदेना किना मन्दा येसको जर प्याज लाइ खासगरे रूदे येमा लगायनी उदाखेरी मा प्याज को ड्यांग बनाव देना अमीले गईरो बनाए रा ड्यांग बनावने गर्शाँ जिसको आसाय की हो बना मोइस्यर से ठिसमें कंजर्म उस्पननी इसा अबले आमले जहीं दबेक नर्शरी पनावने क अपसेश को लाग्या मुल्चिंग गरने हो यह लाइट पर्य उवह बहने हैं जोट में चेया जार्मिनेशन हो देनी लाइट न परोस में अभरेज चेया बोराले छबने गर खाएं और मोअश्यरमिन जूट बोराले गर दाखरे मोअश्यरमिन कंजभग बहना चाहिए लाइन देखी लाइन को दूरी 15 सेंटीमीटर रा बोड देखी बोड को दूरी 10 सेंटीमीटर कायम गवन पर छा येसरी गर्दा खेरीमा तब एक रोपनी मा पांसे चार से देखी 500 ग्राम विव भाए बने एक रोपनी विव लाए पुक्षा प्याज को चैनि परती रोपनी को इसाबने गर्दा खेरीमा दस इंटी पंदर सेंटीमीटर को स्पैसिमीटर लगाव दा खेरी 33,321 अटाउशन इसको मल खात को इसामा कुरा गर्दा खेरीमा अब मल खासगरेरा बिरुआ माटो मा कती नाइट्रोजन फस्परोस पोटास लगायात का मल अरूशन तेसले फरक पार्चा तही पनी टेंटेटिव रूप मा चाहिए 4 किलो डियेपी 3 किलो यूरियार पांस किलो जेती पोटा पोटास ने बड़ी कंजब गर्ने खेरीमा पोटास ने अली बड़ी आल ता रामर होंचा तो अब नर्शरी बेड प्रिपरेशन लाई पनी जाएंचा रा अंती मवस्तामा अमेले जो बेर नाहरू रोपने गर्शों त्यो व्यलामा पनी माटो माटो माल अरू को मात्रा त प्रतिरोपनी को दरले गर्दा अजर आमरो बयो यस माचाने सब्वंदा बड़ी पानी लागने रा वीडिंग गरने सब्वंदा बड़ी खर्चा लागने होंचा वीडिंग मात अब तब यहां भी रहन शकना होंचा अब शानो शानो तबहेगो यो जार आई छागया बवस्ता देखीने जार आउन शुरू कर सा अब यस माचाने अब पियाज जस्ते ही खालको मोथे अउरू आउसा अरू अरू पियाज जस्ते ही किसीमका वीड आउन निश्के दूर अचा जले गरता पियाज भार चान चुट्टा अउन पने गारा होंचा अधी बवस्ताम और यसको सीजन को इसाप्री कुरागर दाखिरी मापनी ब्यू रोपे देखी बल्ब लिन्जरी माचाई छमय ना समय लागने हुँँँचा जले गरता यह चाई अलिकती टाइम कंजूबिंग क्रप पनी हो पानी चेहिं यसमा चेहिं आमीले दाइनिक जस्वा आलना परछा जब सम्मा बिरुवा मतलब रोपने लायक हो देना तब सम्मा चेहिं एसको लागी चेहिं यथेस्ट रोपमा दिनू परछा प्याज मा खासगर रहा शुरू को अवस्था मा पानी एकदमे बड़ी चाहिं चाहिं रहा प्रोडक्षन को हाफ स्टेज सम्मा जाना आखिरी मा पानी ले बड़ाओ दे जानू पर छा बल्ब अथवा गानो तयार भाईशक चाहिं अब खन्ने बेला हो बन्ने भाईशके तो अवस्था मा चाहिं 15 दिन पहला पानी बन्द गरनू परू रहा टेसको डांट लाइचे डलाइदीनू परू जले गर दाखिरी तेसको चेहिं जुन ड्राइब मेटर जुन चाहिं खाद्यापदार्त हो तेसमा चेहिं लामर समय समय टीकी रखनो को लागी चेहिं रामर किसान दाजबाईली चेहिं दिदिवाईन उल्यू वा किये गरनू सकनों चाहिं बन्द दिन पहला चेहिं तो डाइटलाइज उन्च डलाइदीये बचित आफई विस्तार चेहिं तेसमा चेहिं ड्राइडेस आउन धाल चाहिं शुखा पनाउंच जले गरता इस्टोरेज म लामोर समय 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 ठीकन सक्षा इसमा खासगरे रहा परपल ब्लाच रहा त्रीप्स ले दुखा दिन चेह रोग किरा अरको संदर्भमा यो परपल ब्लाच को लागी चेहिं अमिले कपर अक्षी कुलोराइड मैंको जेब रहा कार्मेंडाजी मिक्स वा अको विसाधि अरियो प्याज को संदर्भमा खासगरे रहा अमिले अफसीजन प्याज निकालना परने हुँँचा हास गारे रहा दस población बिच मा चांए प्याज को बजार मा चांए दिमान बडीरा हुँचा यो अजगारी ने पनी गरना हुँचा दस्यत्यार बंदा अगाडी ने अथवा अलिकति एक महिना पसाडी कुईशाब माँ चे प्याज लाई निकालना सकीन छा जसको लागी आमरो वेराइटी चाहिए तपाइगो एग्रिफोन डार्क रेड लाई ली येगो छा यो वेराइटी चाहिए खासगर अरियो प्याज को लागी प्रयोह गर्नी गरीन छा। बिव को जातिये सुद्धातार गुणस्तर कायम रहोस। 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 और प्रांगारीक तातार आस्यानिक मालारू रॉम्रसंग मिक्सिंग कर्फि यॉव को जातियो जातिये सुद्धातार गुणस्तर कायमकादा गुणस्तर कायम आम्रो गुनस्तर थार आम्रो मात्रामा उप्पाधनलीन सगिने बय गूनालेचे आमीले एशो गरिये गू हवस्त दर्शक ब्रिन आजगो कारेक्रम यहारूला कस्तो लाग्यो कारेक्रम सम्मन्दे कुनाई जिग्या सा सुजापत था प्रतिक्रिया बयमा हामीलाई संपर्क गर्न न भूलनो अला संपर्क गर्ने ठेगाना इस्क्रिन मा दियेको छ आउद साता इस्ते नया प्रभिदी युक्त कारेक्रम यह रव उपस्तितु ने नैचो तब सम्मको लागे संपर्ण टीम लगायत मकारेक्रम प्रस्तो दाश्रिजाना पाउडेल पने विदा चाहांचु नमस्कार यह भगवान नेपाल का संपूर्ण क्रिशक गर्ड़ाई सरकारले सिफारिशगरेको रहवापानी स्वहँदो विव मत्रे रुपने सत बुद्धी देव प्रभु मामा भगवान संग मेरो लागी पनी के मांगनो अला वनेको ता फ्यरी पनी विव कही कुरा तिम्रो लागी पनी विश्यर्ष कुरा मागया चुनी बाजी एथा होता जब ती कानी खुची गरेनी के बता आखिर माली कुरा बुजी सके अने सब पई क्रिशक गरु लाए असल ब्यू लगावने सत बुद्धी देव भाववान पंद भनेनी माइले तियो पनी सुने आखिर ब्यू चे असल है उन्नु पनी रहेचा किर्शी मा असल ब्यू को एत्ती धरे महत चाहगी मामा अब हमी नेपाली छिट्टै खाद्धान्नमा आत्मा निर्वर होने होगाने हमी ले गुणस्तरिय ब्यू ने लगावनु परचा मेरो मामा मैजुले जस्ते तापाई हरू पनी जा पाई ते कोरा जस्त पाई ते श्ते ब्यू नले असल ब्यू मात लेउनु ऊचै? असल ब्यू को सबालमा हमी शबैच चना keto पनो शंबृद्ध नेपाल को आधार असल ब्यू उत्पादन अपार नेपाल सरकार क्रिशी तथा पस्वुपंसी विकास मानत लालय क्रिशी सोचना तथा प्रसिचेन केंद्र हुआ हुआ धर ढगागा झाल